गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स दिसीज राजब्रिंदर फ्रॉम करानु पब्लिक सीनियर्स केंड़ी स्कूल रही है बच्चे आपने टेंथ क्लास दा मैथ कर दे पाई है चैप्टर नंबर फोर स्टार्ट की ता 4.1 आपने खतम कर चुके है 4.2 दा फर्स्ट क्वेस्चन हो गया वास सेकिंड क्वेस्चन देवे चोना ने क्या ही प्रॉब्लम्स नू सॉल्व करो जेडिया एकसांपल नंबर वान चैया ते मैं एक प्रॉब्लम सॉल्व करा चुके है वाँ आज आपन दुजी करांगे देखियो सेकिंड प्रॉब्लम्स जेडिया देखो क्वेस्चन देता क्या फी पांचे लाइना दा क्वेस्चन है हुन एदे तुँ आपना बढ़नी या क्वाड्रेटिक इक्वेशन ते उस क्वाड्रेटिक इक्वेशन नू आपना सॉल्व करना जानी की X दी वैल्यू पता करनी जदन देखो नानी क्या की या हार एक लाइन दा मेनिंग समझेओ उननाने क्या पी एक फैक्टरी या इंडस्टरी या उपिदा कर दिया कोज खटोने वगयर अपनों दियोगी देन देवेच हुण किन्ने ख़डउन एबणाँ दिया बस अपा एः हुई लबना अग्गेवी पपड़दा वाँ बस एक इंडास्ट्री आ उन्ने खडऊन एबणाँ आ ते उन्ने किन्ने खडऊन एबनाए वेखु लास्त दे उन्ना ने की क्या वा number of toys जेड़े किन्ने बनाएं उन्हों की करना आपां find करना एक दिन देविच फिर आपां जेड़ी चीज लबनिया उन्हों ए बी सीधा कोई अखर let कर लईने हैं आपां क्या let number of toys toys is equal to x सानू पता ही नी किन्ने ते आपां x लिख ले उन्हों आपां second line तो देख दे सानू कुई चीज जा hint मेर दिया according to question उन्हों ने है question दे according की क्या ना ने उन्हों ने क्या the cost of production of each toy cost of each toy के दे equal या वास दी जगा ते equal पाता 55 minus 55 minus the number of toys 55 minus the number of toys 55 minus number of toys किन्ने ने x आपां चीज लेख दी किन्ने toys बने सानू नहीं पता आपां x लेट कर लिया ते एक toy दी एक खडोने दी कीमत किन्निया 55 minus number of toys होर अग्ये चाल दे या अपां उन्हांने होर की क्या next line वे चोना ने क्या total cost की क्या उन्हांने total cost वास वास 750 ते total cost कितना लिखी दी एक total cost लिखन दा तरीका समझलो एक question च हो और आपां एदाई करना मां एक देन देवे च खडोने या दी कीमत किन्नी साड़े सा सूर पई या ते लिखी दा किद्धा मा total खडोने किन्ने या x ते एक खडोने दी कीमत किन्नी या 55 minus x ते total कीमत बन जान दी इना दोना दी product करके याद रख लोग एदा लिखी दा आपां total toys किन्ने या ते cost किन्नी या एक खडोने दी जिद्धा मालो मैं कवा पी total pencils है गी या 90 रपैदी या हुन एक पैंसल है गी ही तेन रपैदी ते total पैंसला किन्नी या ही ती ते ते नतीजा किन्ना हुन दा नबी हो गया मैं एधे total pencil लिखी या ते एक pencil दी कीमत लिखी एक pencil दी कीमत लिखी ते total लिखे ते दोना दी product करोगे असल कीमत आ जान दी हुने नो solve करके x कड दे या x नू 55 ना कीता 55x x नू x ना कीता x square के दे बराबर 750 दे x square minus दा उदर जाके क्यो जूगा प्लास हो जूगा x square परले बनने लागे प्लास हो गया 55x परले बनने लागे माइनस हो गया ते उदर कौन ही 750 नू उद्दा लिखे रहें ता केदे बराबर 0 दी इदर कोजनी बचे आते इदर 0 लेख तेना आद दोने परले बनने लागे माइनस दा प्लास हो गया प्लास दा माइनस हो गया नू सॉल्व करना एक केड़ी इक्वेशन बन गिया क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्यों एक्वाड्रेटिक इक्वेशन क्यों एक्वाड्रेटिक इक्वेशन है क्योंकि एदी पावर किन्नी आई टू पावर टू आली इक्वेशन आपका क्वाड्रेटिक आई दा हुण solve करन दा तरीका देखो किया सानु पता एक अपना तरीका हुदा quadratic formula using quadratic formula जिदा last question कराया मैं ओह ही formula लाओं देया तांकि तानु पूरा रवाईजो जे इको method ना करदा पया x is equal to minus b plus minus b square minus 4ac upon 2a हुण एथे a, b, c कितना लब्बी दे जेडा x square ना लगा जे कोजनी ते 1 हुँदा उनु ए कईदा आसाटे कोड a वा जेडा x ना लगा विचे sign उनु कईदा b जेडा कल्य याडा वा उनु की कईदा c एथे पर ये b दी जगा ते किन्ना पर आंगे minus 55 प्लास माइनस b दी जगा ते किन्ना पर आंगे minus 55 ते उपर square a दी जगा ते 1 c दी जगा ते 750 हे था 2 a दी जगा ते 1 आ गया माइनस माइनस प्लास 55 55 दा square करना 55 नू 55 ना multiply करिए देख दें किन्ना ओंदा 55 नू 55 ना multiply किता 55 चा 25 55 चा 25 ते 2 किन्ना हो गया 27 55 चा 25 55 चा 25 ते 2 27 55 75 75 12 10 3025 3025 मैं माइनस नहीं लोना प्यां क्योंकि माइनस हो वेते पावर इवन हो वेते हो positive चा बदल जान्दा sign चेंज हो जान्दा फिर माइनस 750 नू 4 टाइम कीता 4 0 जा 0 4 5 चा 20 2 पर कैरी 7 4 जा 28 ते 2 किन्ना गया 30 हुन एथे किन्ना आजू गा हेठा 2 वान चा 2 55 प्लास माइनस तेन हजार पंजी चो तेन हजार कड़ो ते कल्ला 25 रह गया हेठा 2 55 प्लास माइनस 25 दा रूट किन्ना दा 5 हुन X जेडा वा एदा लिखना दा अग्गे X is equal to एक वार प्लास पाके लिखना एक वार आपा X is equal to 55 माइनस 5 बाए 2 55 ते 5 किन्ने होगे 60 बाए 2 ते दूसरा किन्ना आजूगा 50 बाए 2 2 वांचा 30 आगया 25 आगया X किन्ना आगया 30 X किन्ना आगया 25 दो वैलिउस आगया इन दोना चो केड़ी वैलिउ क्रेक्ट या कितना पता लगदा वैसे ते जे ते नेगटीव हूं दी अपा रिजेक्ट कर सकते ही इन दोना वैलिउनों तो ही असेप्ट कर ले हो तो ही कहा दे हो आईदर X 30 और X is equal to 25 फेर मैं थोड़ी थोड़ी हैं चीज जैं फिर एच दासता मा देखो question चो ना की क्या ही उन आने क्या ही पि एक factory या इंडस्ट्री या वो कोज घटों ने बनाओ दी देन वीच सानू नहीं ही पता 10 खड़ोने बनाओ दिया होनते पता लागया 3 बनाए जा 5 बनाए पहलो नहीं पता अपा लेट कार ले number of toys किन्ने या x तो ये थे y भी लेख लो z भी लेख लो जो मान कारदा फिर उना ने अग्गे-ग्गे सबकोज दसी जान दिया उना ने क्या कीमत किन्नी या एक खड़ोने दी 55 माइनस नंबर ओफटोईस 55 चो माइनस कार देना number of toys number of toys किन्ने या x माइनस कारता ते फिर उना ने क्या ही total कीमत किन्नी या उस देन जिन्ने मी खड़ोने बने उना दी साड़े सा सो रपईstände और安व साड़े कीमत किद आ ल qi dhi खटोने किने या ते एक दी कीमत किनी किन्से टोएस या ते each टोए दी कॉस्ट किन्से दोना नो बाटिपुलाई करोगे ते टॉटल कॉस्ट निकपर करोगे फिर multiply करके केड़ equation बनगी quadratic, quadratic नो solve कितना करीदा, केड़ा formula लाके quadratic formula, अब formula ना पुल ले, x is equal to minus b, plus minus b square minus 4ac दा root, एनु वैसे कईदा जे discriminant, आज एड़ी चीज हुन दी, b square मैं थे note वैसे दास दना, जेड़ा हुन दा, b square minus 4ac एनु की कईदा आपा, discriminant, discriminant कहने आपा, अग्य अग्य होर चीजा समझ आणगी है, एफार्मूला लाया, a, b, c, कितो निकल दा, quadratic equation चो, जेड़ा x square ना लगगा, ओ, a हुन दा, जेड़ा x ना लगगा, ओ, b हुन दा, जेड़ा कल्य आड़ा, ओ, c हुन दा, केड़ी चीज ना पुले, sign, sign जरूर लाई दा, जे b देकोड minus आँदा प्याते, minus जरूर एथे, लोणा ही लोणा आपा, minus minus plus, minus दा square भी plus हो गया, square root के दा कीता 25 ता 5 आगया, एक वार प्लास पा के चीज लेखती, एक वार आपा, minus पा के लेखती, ठीक है, एननों पूरा रवाइस करेओ, thank you